एक स्टुडेंट था 12 स्टैंडर्ड का ब्रिलियन स्टुडेंट उसने अपनी एक गोल सेटिंग करी उसने अपना एक टार्गेट बनाया कि मुझे 12 में मतलब के बोर्ट के एक्जाम्स में 98% चाहिए और इस टार्गेट के बेस पे उसने आगी कि अपनी सारी प्लानिंग कर कि जब मेरे 98% आएंगे तो मेरा इस कॉलिज में अडिमिशन होगा फिर मैं ये करूँगा फिर मैं वो करूँगा ऐसे-एसे सारी प्लानिंग करता से ला गया एक्जाम्स हुए रिजल्ट आए उसकी परसेंटेज आई 96% और उस लड़के ने सुसाइट कर लिया और इसे एक यदो एक्जाम्पल नहीं है इंडिया के अंदर हजारो ऐसे एक्जाम्पल हैं जिन्हों ने नंबर कम आने की वज़े से सुसाइट कर लिया यह तो हो गया एक stream example लेकिन अगर मैं बात करूं उन स्टूडेंट्स की जो नंबर कम आने की वजए से डिप्रेशन में चले गए परिशान हो गए जिन्दगी से हार गए जिनका confidence zero हो गया जिनको कुछ सबय नहीं आरा कि हम आगे क्या करें तो ऐसे कितने स्टूडेंट्स होंगे इस टाइम इंडिया में लाखों हैं करोड़ों हैं पता नहीं कितने हैं जिनकी जिन्दकी खराब हो रही है किस वजए से एक गलट ट्रैक पे चलने की वजए से अगर मैं ला यह लाइफ का गेम है क्रिकेट का गेम नहीं कृकिट से रिलेटेड ए में आपको एग्जामपल दे रही हूं यह जिन्दकी आप यहाँ पर बैटिंग कर रहे हो पीछे कोई विकट्स नहीं है कोई Wicked कीपर नहीं है कोई और Calस नहीं है सामने से लाइफ के जिन्दगी है जो एक के बाद ये बॉल फैक्टी चली जा रही है बॉल आरही है एक बॉल आई आपने बैट खुमाया वह बॉल चूट गई पीछे निकल गही है अब क्या करोगे इस बात को मैं बोलने वाए ओगे करोगे आप parents हो, आपके बच्चे से एक बॉल छूट गई, क्या कहोगे उसको मर जा, क्या कहोगे उसको, कि तू हार गया, जिन्दगी से हार गया, अब तू कुछ नहीं कर सकता, तू किसी काम का नहीं है, यह करोगे, तो क्या है life, life को समझो, life वहाँ तक नहीं है, जहां तक आप सोच रहे हो, आपकी सोच से परे है, जहां तक आपकी सोच नहीं है, बहुत सकती, वो है असली जिन्दगी, तो हुआ क्या, एक बॉल छूट गई, वो बॉल क्या थी, वो एक opportunity थी, जो numbers के रूप में आपके सामने आ रही थी, exams के रूप में आपके सामने आ रही थी, क्यों यह 12th के exams है, सामने से जिन्दगी ने एक opportunity फैकी, वो निकल गई, मैं यह नहीं कह रहा है, वो opportunity नहीं थी, थी, माल लिया, number आयाते तो ठीक है, कुछ अच्छा हो जाता, निकल भी गई, या फर्क पढ़ता है भाग नहीं जाते, कुनिया की कोई ताकत आपको हरा नहीं सकती, अगर आप पिछ पे डटे रहो, लाइफ का सिर्व एक काम है, वो एक के बाद एक बॉल फैक्टी चली जाएगे, एक बॉल आई, exams की, निकल गई, कोई बात नहीं, एक दूसरी बॉल आईगी, कोई और रहे हो, वो छोटी है, और जिसको छोटा समझ रहो, कई बर बढ़ी होती है, सामने से आई, एक बॉल आई, निकल गई, क्या फर्क पड़ता है, नमबर आ गए तो बढ़िया है, नहीं आए तो और बढ़िया है, बॉल मिसो कोई, कोई बात नहीं, तयार रहो, बैट करके र लोना नहीं है, साइड में जा करके बैठना नहीं है, कि मैं बरबाद हो गया, मैं लुट गया, पिछ पे डटे रहना है, एक बॉल निकल गई, कोई बात नहीं, बाई, शौट लग जाता तो बढ़ियाता, नहीं लगा, और बढ़िया है, कोई दूसरी बॉल आ रही है, दे फेल नहीं होते है, एक इवेंट का एंड, लाइफ का एंड नहीं है, भाई, लाइफ के अंदर हजारों लखों इवेंट आने वाले हैं, और एक एक करके बॉल आ रही है, तीसरी बॉल आई, बैट गुमाया, फिर मिस हो गई, पाच्वी बॉल आई, फिर बैट गुमाया, छटी बॉल आई, आगे बढ़े लिया, छक्का, एक ही बॉल मन, पास बॉल की कसर पूरी, सारा खेल पलट जाएगा, एक दिन के अंदर अंदर, वो एक दिन, हमज़ गए, जिन्दकी खेल है, ज्यादा सीरिसली मतलो, एक बॉल पे छक्का बढ़ गया, उसके बाद भी लिटना नहीं है, या मैंने छक्का मार दिया, वो दस साल पहले मैंने छक्का मारा था, तो क्या हो गया, दस साल बहुत पीछे है, आज क्या कर रहा है, ये मैटर करता है, तो करना क्या है, चाहे बॉल छूटे, या छक्का पड़े, भाई खेलते रहो, मरते दम तक, जो क्यों पर रखो, सक्सेस की तरफ या फेलियर की तरफ नहीं है, ये टेंपरेली चीजे है, आएंगी, जाएंगी, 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 कोई मैटर नहीं करता, जिंदगी खेल है, इस खेल को खेलना है, देखते रहना है, अपनी नजरे गड़ाए रखनी है, एक की बाद एक बॉल आईगी और कोशिश करते रहना है जो कोशिश कर रहा है वो successful है जो ठक करके बैठ गया है वो failure है जो खुश होकर के side में बैठा हुआ है कि हाँ मैंने छक्का मारता 4 साल दे लाता है वो भी failure है failure है भाई जिन्दा लाश है जिन्दा लाश है धर्ती के ओपर बोज है क्या कर रहा है कि बस एक छक्का लग गया बैठ गया जाकर के बस हो गया खेल ख़तम जिन्दगी का बस एक छक्का मारते के लिए आयते हैं बस जिन्दगी में और कुछ नहीं करना सौ छक्के क्यों नहीं दार खक्के यो नहीं हां? प्रपलम क्या है? ये है जिंदगी का खेल जिसको हमको समझना है जिसके ंदर हमको पक्के होना है और ये है positive thinking का असली मतल्ण मतल्ड अबके realistic positive thinking based upon fearless action बिना किसी डर के act करना है अब देखो ना आपका डर गायब stress गायब, depression गायब pressure गायब कि जब आप उपने दिमाग में आपने बिठाली मेरी बाते अगर जो मैं बोल रहा हूँ कि भाई नंबर आ गए मेरे को अपनी तरफ से कोई कसर नहीं छोड़नी पढ़ाई हूए जान लगा दूगा पढ़ने के अंदर अब पढ़ाई क्या चीज है जिन्दगी में जो भी काम करूँगा उसमें जान लगा दूगा और जो मैं चाहा रहा हूँ वो हुआ तो अच्छा है और जो मैं चाहा रहा हूँ अगर वो नहीं हुआ तो और अच्छा है और अच्छा है But, मेरे पास capital नहीं था, मेरे business करने के लिए, then मैं Dubai किया, अपना business के लिए, पैसे घटे करने, मैं वहाँ पे गया था, तिस रिफ मेरा mindset ये था, कि मैं कुछ earning करूँ, then इंडिया आए अपना business चाहँ करूँ, बट वहाँ पे मुझे इतना अच्छी प्रोग्रेस मिली, मैं चार साल रहा, एक ट्रिप की, देन अगेन मैं गया वहाँ पे, इतना अच्छा सब कुछ मुझे मिला, अच्छी सालरी, सब चीज अच्छा था, बट फिर भी माइंड में वह था कि इंडिया आकर बिजनिस करना ह लाइकामबानी, अभी हमें पांच मेने पहले इंडिया आया, दो वैसे, तो मेरी और इंक्रिमेंट कर रहे थे, जो मेरी बॉस थे, बट अभी मैंने स्टेप लिया नहीं, अगर अभी नहीं कर पाया, तो फिर कभी नहीं कर पा हूँगा, बट अभी हमें बिजनिस जो स्ट किया, अब इनको ये लग रहा है कि यार, वो जॉब ही अच्छी थी, मालो, या उस जॉब में भी प्रोग्रेस की कुई कमी नहीं है, वहाँ पर भी हम आगे बढ़ सकते थे, तो आप जहान से समझे ना, कमफर्ट जोन से बाहर निकलने का में परपस क्या है, क्या ये है कि ह हम ये छोड़ करके वो करें, क्योंकि जो भी करोगे, उसके भी अपने प्लस माइनस होंगे, क्योंकि जब तक कोई चीज जैसे बोलते नहीं, कहावत नहीं, दूर के ढूर, तो दूर से बढ़ अच्छा लग रहता है, बिजनस, कि मैं बिजनस करूँगा, मैं ये, मैं वो, जब जाते हैं, वो करते हैं practically, तब हमें समझ आता है, कि वो मेरे लिए है या नहीं है, तब ये भी समझ आता है, कि जो हम पहले कर रहे थे, वो मेरे लिए है या नहीं है, तो comfort zone से बाहर निकलने का मतलब ये है, कि at least जो भी आप risk लेना चाहते हो अपनी life में, अभी time है अब इनोंने risk लिया, इसका मतलब ये नहीं है कि वहां से निकलोगे तो बिजनस आप करोगे तो उसमें successful होना है, नहीं, comfort zone से निकलने का मतलब ये है, कि at least अब आप आप से बाहर निकले, आपने business try किया, हो सकता है वो business चले, हो सकता है, ना चले, because it depends upon lot of factors, नहीं भी चले, अगर आपस से वहां भी गए, जहां पर आप पहले थे, तो at least आपके अंदर से जिन्दी भर के लिए रिग्रेट निकल गई, ये रिग्रेट तो गया ना हमारे अंदर से हमिशा के लिए, कि मैंने try ने किया, ये important है life में, उसके बाद अगर आप आपस भी जाओगे, तो आ हमिशा के लिए निकल गया, को तो आपको, मैं आपको, मेरी best wishes आपके साथ में हैं, I wish from the bottom of my heart, कि जो आप कर रहे हैं, उसमें आपको success मेले, 0.1% ना भी मिले, because of whatever reasons, और आपस भी जाओ तो अब अटलीस्ट वहाँ भी आप जाओ, वहाँ भी आप खुश रहो, life में यह सबसे इंपोर्ट है, जैसे कंटिंडियों अदर की जो कंपनीस थी, वहाँ मेरा लिंक था, वहाँ सिल्स, तो अभी भी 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 जाओ, तब मैंने बहाँ जाता है, कि क्य वहाँ उन्हाँ था जाओ प्रणाज़ेश्ट वहाँ गार लिंग लिए जाओ, तो अब जाओ, तो अब अपना एक में अपन एक में अपकर सकते हो, कि में को एक साल तख लगकर के उसके अऊपर एक करना है, और फिर एक साल बाद देखना है कि इसमें से क्या निकल कर आग अगर तो कुछ निकल के आगा है तो बहुत बढ़िया है, नहीं तो I'll go back there, but you must give it a shot, वो समाई नहीं आता, इससे आपको भी आमसर मिला, अभी, कि अभी आप कह रहे हो कि जहां पर मैं काम कर रहा हूं, वहां पर पैकेज भी तना तगड़ा नहीं है, और फ्यूचर भी इत क्या बोल रहोंगे, अभी यह बोल रहोंगे कि तिरा भाई देख, तु खुद को देख, तब भी तो बोलेंगे, इससे आदा क्या बोलेंगे, सुचनली बात है, हम बस कई बर क्या होता है, प्रॉब्लम्स को ओरेस्टिमेट कर रहे होते हैं अपने ही माइड में, इंडिया कभी आपने थोड़ा सा नोटंकी के लिए भी बोला रहोंगे, आँ में गर चोड़ के जा जारू हूँ, नीद उड़ जाई का अपके लगा लोगी, तब कर देख लेना यह नोटंकी करीभी होंगी, मैं कर देख लेना, मैं बड़ी करता था बच्पन, जरा जो कुछ आइ सपस्क्राइब कर रहे इन चीजह को, कि क्या कर देगे, क्या करदेगे, मार देंगे, समझ, क्या बोलें गई तो, तो तो भी भी रहेगे, अटलीस क्या हुआ, कि आपने आ गजो remarkable honey, नोबड़ी नोज अब दूँ ऑपको तूक्समाना में आपको सक्समाज की निलेगी तो बन्दा है, पन्दा है, नम्बर का ओब बन्दा, पो अपना काम निकालेगा और आपको साइड में करेगा, जो भी बन्दा जिसको आपको अपसे कुछ नहीं चाहिए, यो कभी भी आपको शॉरिटी नहीं देगा, आपको जाही सला देगा, तो मैं आपको बिल्कुल एक जूआ कुछ एक बडिए कुछ निया हिएं Mezda और गदो हूं एक पर उप अंदर आः यह है लुटी हम्तिस आए लाफिंग्र आ कि निया करना है कि जए अजयो करना ओर खैमान जावान के युट तो गलाकि टैश् yूरो करना बॉरी कया एक बर्लेफ और उनका है अम्मानी आपका है कमानी तो हो सकता है next कमानी